हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आपका स्वागत है आपके परिवार Study Technique में। दोस्तों कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है कि अच्छे होंगे और अपनी तैयारी अच्छे से कर रहे होंगे। दोस्तों आप लोगों ने दो न्यूज़ देखा होगा। एक न्यूज़ देखा होगा कि जिसमें वैकेंसी बहुत ढेर सारी आने वाली है, बाढ़ आने वाली है, और एक न्यूज़ आप लोगों ने देखा होगा जिसमें वैकेंसी कोई नहीं आने वाली है। तो ये न्यूज़ आप बहुत ज़्यादा देखे होंगे कि यू पी में कोई भर्ती नहीं होगी, कोई भी निर्माण कार्य नहीं होगा, क्योंकि कोरोना वायरस को ध्यान में रखते हुए नहीं होगा। दोस्तों ऐसी कोई बात नहीं है। आप लोग इन दोनों बातों को अपने हिसाब से सोच कर देखिए, क्या ऐसा हो सकता है कि यू पी सरकार में कोई वैकेंसी ना आए? हाँ, यहाँ पर देखिए कुछ सूत्रों के मुताबिक हमको ये मालूम हुआ है कि एक लाख पचहत्तर हज़ार पोस्ट आने वाली है। तो आज हम इसके बारे में जानेंगे कि क्या यू पी में वैकेंसी आएगी, क्या नहीं आएगी, आएगी तो कितनी संभावना आने की है, क्या रहा है रिकॉर्ड, पिछले कुछ वर्षों का रिकॉर्ड रहा है, हम देखेंगे और उसके आधार पर हम जानेंगे कि क्या हमारे आने वाले समय में हमको नौकरी मिलेगी या वैकेंसी आएगी या नहीं आएगी। तो चलिए देखते हैं, थोड़ा सा हम पिछले बैकग्राउंड में देखते हैं, हिस्ट्री इसका देखते हैं। दोस्तों दो हज़ार बारह तेरह में जब चुनाव होने वाला था तो उस समय मायावती की सरकार थी। मायावती की सरकार ने बहत्तर हज़ार आठ सौ पच्चीस प्राथमिक शिक्षकों की भर्ती निकाल दी तुरंत। क्यों? चुनाव जीतने के लिए लोग निकाल देते हैं भर्ती, क्योंकि ज़्यादातर लोग स्टूडेंट लोग हैं, क्या पढ़ाई में रहते हैं, तो वहाँ से उनका वोट बैंक बन जाता है दोस्तों। तो ये ज़्यादा ज़्यादा मात्रा में जो भर्तियाँ आई थी, उसी प्रकार से देखिए और छोटी मोटी भर्तियाँ तो बहुत ढेर सारी निकाली गई थी, जो ज़्यादा भर्तियाँ निकाली गई थी उसके बारे में हम इसमें बात कर रहे हैं। तो बहत्तर हज़ार शिक्षकों की भर्तियाँ आ गई थी। इसके बाद देखिए दो हज़ार सत्रह अठारह में अखिलेश यादव ने बारह हज़ार चार सौ साठ प्राथमिक शिक्षक की भर्ती निकाले थे और नर्स की भर्ती हुआ था, कुछ यू पी सी एस में हुआ ही था, ये सभी भर्तियाँ होती हैं, जानते हैं आप लोग। तो बारह हज़ार चार सौ साठ प्राथमिक शिक्षक की भर्ती आ गई थी। इसके बाद अगर हम अब देखें कि हमारा इसमें क्या कुछ लग रहा है संभावना योगी सरकार में, तो योगी सरकार में संभावनाएं हमारा है शिक्षक भर्ती होगा। प्राथमिक शिक्षक भर्ती में लगभग तीस से लेकर के चालीस से या पचास हज़ार के बीच वैकेंसी आने की संभावना है। मतलब शिक्षक की भर्ती होगी, वैकेंसी आने की संभावना है। प्लस लेखपाल की बावन सौ पोस्ट आप उसके बारे में जान ही गए होंगे कि आने की संभावना। दोस्तों क्यों ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है? क्योंकि पिछले दस सालों का अगर रिकॉर्ड चेक करिए, जब भी चुनाव हुआ है तब वैकेंसी आई, जब चुनाव हुआ तब वैकेंसी आई। तो उसी प्रकार से जब अब की बार चुनाव होगा, चुनाव से जस्ट पहले वैकेंसी आती है। तो दोस्तों चुनाव से जस्ट पहले वैकेंसी आती है, तो जो लोग भैया आधे लोग पढ़ाई छोड़ दिए हैं, बहुत से लोगों का मैसेज आ रहा था कि सर डिप्रेशन हो गया, पढ़ना नहीं है, वैकेंसी नहीं आएगी।
तो आपको क्या करना है दोस्तों, वैकेंसी आएगी, आप अपनी पढ़ाई को जारी रखो, पढ़ाई को नहीं रोकना है भैया, पढ़ना मत रोको। आप अपनी वैकेंसी, आप अपना जिस हिसाब से पढ़ रहे हो, जैसे पढ़ रहे हो, आप वैसे पढ़ते रहिए, नहीं तो वैकेंसी आ जाएगी। मान लीजिए आप सोए हैं, वैकेंसी आ गई, लेकिन आप पढ़ नहीं रहे हैं, फिर जब आएगी तो पढ़ना शुरू करेंगे। जो बंदा इस समय पढ़ रहा होगा वो आपसे काफ़ी आगे निकल जाएगा। तो आपको क्या करना है दोस्तों, मेहनत से पढ़ना है, रात दिन एक करके पढ़ना है दोस्तों। तो आप ये मान लीजिए वैकेंसी आएगी, हंड्रेड परसेंट गारंटी वैकेंसी आएगी दोस्तों। तो आप लोग डिप्रेशन में मत जाइए, पढ़ाई करिए दोस्तों। ये वीडियो आपको अपने दोस्तों के पास शेयर करना है, जिन लोगों ने ये सोचकर पढ़ाई को पढ़ना बंद कर दिया है कि वैकेंसी नहीं आई है, उनके पास इस वीडियो को शेयर करिए दोस्तों। उनको ये बताइए कि भैया आप पढ़ो, वैकेंसी आएगी, क्योंकि दो हज़ार बाईस में चुनाव आने वाला है, चुनाव के पहले वैकेंसियाँ आती हैं, आपको अपना पढ़ाई नहीं छोड़ना है दोस्तों। और दोस्तों पढ़ाई आप भी करिए, सबको, जितने लोग आपके फ्रेंड सर्किल हो सबको शेयर करिए, सबको बताइए भैया पढ़ो, सो मत। अगर सो गए, जो इस समय पढ़ रहा होगा वो सीट लेकर जाएगा दोस्तों, क्योंकि जान रहे हैं इस समय कंपटीशन का लेवल कितने हाई है, कंपटीशन का लेवल बहुत हाई हो गया है। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी, पसंद आई हो तो लाइक जरूर कर देना, कमेंट करना, शेयर तो कर ही दिए होंगे दोस्तों। मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, लेकिन पढ़ते जरूर रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।